Hello everyone, welcome back to my YouTube channel VIP Topper Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है, हमारे चैनल में बहुत ज़्यादा यूज़फुल वीडियोस क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक के लिए आते रहते हैं। तो यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि ये आपके लिए बहुत यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कक्षा बारहवीं की अंक सूची की द्वितीय प्रति भेजने के संबंध में आवेदन पत्र लिखिए। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ से क्लास ट्वेल्थ में हर साल पूछा ही जाता है। ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ये वाला जो आवेदन पत्र है आप इसे पढ़कर जाएं, बहुत यूज़फुल है। तो इसमें आपको क्या करना है, हमें माध्यमिक शिक्षा मंडल जो है मध्य प्रदेश भोपाल है, उन्हें बारहवीं की अंक सूची गुम गई है, इसलिए उनकी द्वितीय प्रति भेजने के लिए हम आवेदन कर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें आप लिखेंगे, जैसा कि आप लोगों को पता है जो भी हमारा पैटर्न रहता है इस हिसाब से आप स्टार्टिंग करेंगे। सेवा में अब हम जिसे लिख रहे हैं उनका यहाँ पर नाम लिखेंगे, मतलब जैसे कि सचिव। ठीक है, जैसे जब हम स्कूल के लिए लिखते हैं तो वहाँ प्रधान अध्यापक लिखते हैं, लेकिन हम अभी माध्यमिक शिक्षा मंडल के सचिव को लिख रहे हैं इसलिए उनका लिखेंगे। फिर यहाँ आप लिखेंगे माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल। हम यहाँ विषय लिखेंगे अंकसूची की द्वितीय प्रति भेजने के संबंध में। अब आप यहाँ पर लिखना स्टार्ट करेंगे जो भी आप इसमें बताना चाहते हैं। तो महोदय से स्टार्ट करें। यहाँ मैंने पहले ही बताया है कि आप जी भी लगा सकते हैं, क्योंकि आप जितने अच्छे शब्दों का चयन करेंगे वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि एग्जामिनर जब आपकी कॉपी देखता है तो वो आपको पहचानता नहीं है, सिर्फ आपकी लेखन शैली से आपका परिचय होता है। तो अच्छे शब्दों का चयन करें। तो आप यहाँ महोदय जी लिख देंगे तो अच्छा रहेगा। ठीक है, इसके बाद आप देखें कि आप लिखेंगे मेरी बारहवीं परीक्षा 2023 लिख सकते हैं, 2023 की अंक सूची खो गई है, अतः मुझे द्वितीय प्रति भेजने का कष्ट करें। इसके लिए मैं बीस रुपये का बैंक ड्राफ्ट, आपको बैंक ड्राफ्ट करवाना पड़ता है, सैंतीस सात सौ एक आपके नाम से भेज रहा हूँ। इस तरीके से आप लिखें। इसके बाद आप अपनी पूरी जानकारी का वर्णन करें, क्योंकि अंक सूची आपके पास आएगी तो किस एड्रेस में आएगी, तो इस तरीके से आप अपना पूरा एड्रेस दें। जैसे नाम लिखें रविंद्र जो भी है, पिता का नाम लिखें, परीक्षा आपने कब परीक्षा दी थी, जैसे बारहवीं की परीक्षा 2023 में दी थी तो ऐसा कर दें, परीक्षा केंद्र बता दें, अनुक्रमांक देना ना भूलें, ये बहुत ही नेसेसरी है।
नियमित और स्वाध्यायी, ये आपको बताना है कि आप रेगुलर स्टूडेंट थे या नहीं, ठीक है। पूरा पता आपको देना है, जो भी आपका एड्रेस है। इसके बाद आप संलग्न, जो आप संलग्न कर रहे हैं, जैसे बैंक ड्राफ्ट आप संलग्न कर रहे हैं वो लिखें। दिनांक 17 जुलाई, जिस दिन आप भेज रहे हैं उस दिन का आप कर दें 2024। यहाँ विनीत के नीचे आप अपना नाम लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये बहुत ज़्यादा इजी पड़ता है। आपको क्या दो लाइन में ही लिखना है कि मेरी बारहवीं की अंकसूची खो गई है, द्वितीय प्रति भेजने के कष्ट करें। इतना इजी है और आपको अपना वर्णन ही करना है। तो ये जब भी आए तो आप एग्ज़ाम में ज़रूर लिखें, बहुत यूज़फुल है। और यदि आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो VIP topper classes, VIP topper classes आप ऐसा टेलीग्राम में सर्च करेंगे तो आपको चैनल मिल जाएगा। तो आप इसमें जाकर चैनल को फॉलो कर लें, तो इसमें आपको डेली हर वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। और यदि आपको किसी चीज़ में डाउट है तो आप उसमें डिस्कस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है, तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप नेक्स्ट किस टॉपिक में वीडियो देखना चाहते हैं। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप पहली बार चैनल में विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.